Hello friends, welcome to my channel. इस वीडियो में बहुत ही खूबसूरत सा तोरण बताने वाली हूँ जो हमारे पास बचे खुचे ऊन होते हैं, थोड़े थोड़े से होते हैं, जो किसी काम का नहीं होता, उससे मैं तोरण बताना बनाना बताऊंगी कलरफुल एकदम। और इसके लिए मैंने वाइट वाला धागा जो है ना ज़्यादा यूज़ किया है, क्योंकि मैंने इससे इसका तोरण पट्टी बनाया था। तो तोरण पट्टी बनाने में थोड़ा सा ज़्यादा ऊन लगा इसमें, बाकी जो है वो सब Bache huye unn थे। तो पहले वाइट वाला लेना है, फिर उससे तोरण का पट्टी बनाना है। तो तोरण का पट्टी बनाने के लिए क्या करना है, एक गांठ लगाना है। उसके बाद यहाँ पे टोटल सोलह चैन बनाना है। सोलह चैन बनाने के बाद एक दो, यहाँ पे सोलह चैन अभी ये कंप्लीट हुआ। इसके बाद एक दो तीन, तीन चैन और बनाएंगे। और ये जो सोलह वाला चैन था ना, उसमें से हम एक डबल क्रॉसिया बना लेंगे। यहाँ पे बना लिया। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन से एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन से एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे, बना लिया। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन से एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन से एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। ऐसे ही करके हम पूरे यहाँ पे जितने भी हमने चैन बनाए थे सब में एक एक डबल क्रॉसिया बना लेंगे। तो यहाँ पे जो टोटल होगा वो सत्रह डबल क्रॉसिया बनेगा। तो ये मैं पूरा बना के फिर आगे बताती हूँ कैसे बनाना है। बहुत ही सिंपल तोरण पट्टी है और बहुत ही खूबसूरत सा है। तो यहाँ पे टोटल सत्रह डबल क्रॉसिया बना लिया। इसके बाद तीन चैन बनाएंगे, इसको टर्न कर लेंगे। फिर इसके बाद यहाँ पे एक चैन छोड़ देंगे, दूसरे वाले चैन से यहाँ पे एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन से एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे, बना लिया। फिर एक डबल क्रॉसिया लेंगे और जो हमने पीछे ये चैन छोड़ा था ना, वहाँ से हम धागे को ऐसे क्रॉसिया में लेके आएंगे। यहाँ पे हमें पफ की तरह बनाना है। यहाँ पे चार या पांच बार धागे को लेंगे क्रॉसिया में। तो मैं यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, पांच बार धागे को ले रही हूँ। अब इसे एक बार ऐसे बनाना है, पूरा कंप्लीट हमें यहाँ पे नहीं बनाना है। फिर अब क्या करेंगे, इसके बाद जो दो डबल क्रॉसिया बनाया था उसको छोड़ के आगे का एक चैन छोड़ देंगे, उसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। फिर उसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। और फिर हमने ये जहाँ पे चैन छोड़ा था ये वाला, यहाँ से हम फिर से एक पफ बनाएंगे। तो ये जो हमारा पफ बनेगा ना, ये ऐसे थोड़ा टेढ़ा में बनेगा। वैसे तो हम सीधा बनाते हैं, लेकिन इसको हमें टेढ़ा करना है, इसलिए हम पीछे से एक चैन छोड़ के और फिर उसके बाद उसमें बना रहे हैं। तो ये पांच बार हमने ले लिया। फिर इसको एक बार ऐसे बनाएंगे, हमें इसे पूरा कंप्लीट नहीं करना है। फिर इसके बाद फिर से नेक्स्ट जो यहाँ पे खाली है वहाँ से एक चैन छोड़ के दूसरे वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे।
ऐसे करके हमने यहाँ पे दो बना लिया। ऐसे ही करके हम इस पूरे लाइन को यहाँ तक कंप्लीट करेंगे। इसमें टोटल ऐसे पाँच बनेंगे, पाँच ऐसे टेढ़े वाले पफ बनेंगे। तो ये मैंने पूरा कंप्लीट कर लिया। लास्ट में हमें क्या करना है, लास्ट में ये जो तीन चैन है ना, उस तीसरे वाले चैन के ऊपर हम एक डबल क्रॉसिया बना लेंगे। तो ये हमारा लाइन कंप्लीट हो गया। अब बस हमें क्या करना है, बहुत ही सिंपल ये तोरण पट्टी है, इसी दो लाइन को हमें रिपीट करते जाना है। फिर अब तीन चैन बनाएंगे और यहाँ पे हमें जितना भी चैन दिख रहा है ना, सबके ऊपर एक एक डबल क्रॉसिया बना लेंगे। तो यहाँ पे टोटल सत्रह चैन बना हुआ है इस लाइन में, तो इसके ऊपर हम फिर से टोटल सत्रह डबल क्रॉसिया बना लेंगे। जैसे हमने नीचे सत्रह बनाया था वैसे ही इस पे भी हम सत्रह डबल क्रॉसिया बना लेंगे। यहाँ पे हमें कोई भी चैन स्किप नहीं करना है, हर एक चैन में बस हमें एक एक डबल क्रॉसिया बनाते जाना है। तो ऐसे ही करके हम ये पूरा बना लेंगे। तो देखिए मैंने ये पूरा कंप्लीट कर लिया। अब देखिए फिर से जो स्टार्टिंग वाला लाइन था वही लाइन आ गया ना। अब इसके बाद फिर से हम ये डिज़ाइन वाला लाइन बनाएंगे। तो सेम ऐसे ही बनाएंगे, तीन चैन बनाएंगे, एक यहाँ पे चैन छोड़ के और दूसरे वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे, फिर उसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे, फिर एक डबल क्रॉसिया लेंगे और जो हमने पीछे ये चैन छोड़ा था उसमें से लेके हम एक ऐसे पफ बनाएंगे जो तो टेढ़े में पफ बनेगा। तो यहाँ पे पांच बार धागे को लेंगे और इन पांचों को एक साथ एक बार बनाएंगे, लेकिन हम इसे पूरा कंप्लीट नहीं बनाएंगे। एक बार ऐसे बना के फिर क्रॉसिया में छोड़ देंगे। इसके बाद फिर आगे जो खाली वाला चैन है वहाँ से एक चैन छोड़ के दूसरे वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे, फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। ऐसे ही करके हम इस लाइन को पूरा कंप्लीट करेंगे। फिर इसके बाद ऐसे ही करके पूरा ये तोरण का पट्टी कंप्लीट करेंगे। तो पूरा तोरण पट्टी बना के फिर आगे बताती हूँ। देखिए मैंने ये पूरा तोरण पट्टी कंप्लीट कर लिया, कितना प्यारा है ये डिज़ाइन। और इसमें ना मैंने एक साइड का ये झालर लगा दिया है, देखिए कितना कलरफुल लग रहा है, कितना अमेजिंग सा डिज़ाइन है ये। तो मैंने, मेरे पास यहाँ पे जितने भी कलर्स थे ना सारे कलर्स लगा दिए, किसी भी कलर को रिपीट नहीं किया। जो भी कलर थे मेरे पास, मेरे पास और भी कलर थे लेकिन ये इतने में कंप्लीट हो गया। तो यहाँ पे मैंने दो से दो से शुरू किया था, दो तीन चार पाँच करके ऐसे लास्ट वाला जो लाइन बना है उसमें ऐसे बारह फ्लावर्स बने हुए हैं। तो ऐसे करके मैंने इस तोरण को, पूरे तोरण को यहाँ पे कंप्लीट किया है। लास्ट वाले लाइन में बारह ऐसे फ्लावर्स बने हुए हैं। तो मैं अब बताती हूँ आगे कि आपको इसको कैसे बनाना है। मैंने यहाँ पे तीन तीन लाइन का गैप दे के बनाया है। अगर आपको इससे ज़्यादा कम में बनाना है तो आप यहाँ पे जो तीन लाइन का गैप है उसको पांच लाइन का गैप दे सकते हैं, या फिर और इससे ज़्यादा घना बनाना है तो यहाँ पे आप दो दो लाइन छोड़ के बना सकते हैं। तो ये मैं बताती हूँ इसको, इस लड़ी को कैसे बनाना है। तो यहाँ पे हमें तीसरा, तीन फ्लावर वाला लड़ी बनाना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, एक गांठ लगाएंगे और गांठ लगाने के बाद चार चैन बनाएंगे। चार चैन बना के जो फर्स्ट वाला चैन है यहाँ से हम एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे।
बना लिया। इसके बाद एक चैन बनाएंगे और यहाँ से ऊपर जो दो धागा दिख रहा था उसमें से एक सिंगल क्रॉसिया बनाएंगे। इसके बाद तीन चैन बनाएंगे, फिर जहाँ से हमने शुरू किया था उसमें हम इसको सिंगल क्रॉसिया से ज्वाइंट कर लेंगे। फिर तीन चैन बनाएंगे और फिर इसके बाद सेम यहाँ पे सेम जगह से एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे, फिर एक चैन बनाएंगे और फिर ये जो दो धागा दिख रहा है इसमें से लेके एक सिंगल क्रॉसिया बनाएंगे, फिर तीन चैन बनाएंगे और इसके बाद फिर से इसी सर्कल में इसको हम सिंगल क्रॉसिया से ज्वाइंट कर लेंगे। फिर से तीन चैन बनाएंगे, फिर एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे, यहाँ पे एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे, फिर इसके बाद एक चैन बनाएंगे और ये जो दो धागा दिख रहा है इससे पकड़ के यहाँ पे एक सिंगल क्रॉसिया बना लेंगे। ऐसे ही करके हमें पांच बनाना है। तो तीन तो मैंने बना लिया, दो और बना के फिर बताती हूँ इसको लड़ी के लड़ी में कैसे बनाना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे टोटल पांच ऐसे जो ये पेटल्स है वो कंप्लीट कर लिया। अब इसको हमें क्या करना है, ऐसे नीचे के साइड करना है, फिर यहाँ पे दो छोड़ के, दो कली को छोड़ के तीसरे वाले के बीच से हमें क्रॉसिया को लेके जाना है नीचे से। उसके बाद ये जो धागा दिख रहा है इसको नीचे से लेके ऊपर आना है और यहाँ पे दोनों को एक साथ बनाना, बना देना है। तो ये देखिए हमारे नीचे के साइड हो गया ऐसे। अब इसके बाद हमें दस चैन बनाना है। अगर आपको, आप यहाँ पे अपने पसंद के हिसाब से यहाँ पे चैन को ज़्यादा या कम कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे दस चैन का गैप दिया है, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। दस चैन बनाने के बाद मैंने चार चैन और बनाया और फिर जो चौथा वाला चैन था उसको पकड़ के मैंने यहाँ पे एक डबल क्रॉसिया बना लिया। इसके बाद एक चैन बनाएंगे और दोनों धागों को पकड़ के हम एक सिंगल क्रॉसिया बना लेंगे। फिर तीन चैन बनाएंगे और यहाँ पे जहाँ से हमने शुरू किया था वहाँ पे इसको ज्वाइंट कर लेंगे सिंगल क्रॉसिया से। फिर तीन चैन बनाएंगे और फिर इसी जगह पे फिर से हम एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे और उसके बाद एक चैन बना के यहाँ पे सिंगल क्रॉसिया से ज्वाइंट कर लेंगे। फिर तीन चैन बनाएंगे और इसको यहाँ पे सिंगल क्रॉसिया से ज्वाइंट करेंगे। फिर से तीन चैन बनाएंगे। ऐसे ही करके हमें इस फ्लावर को कंप्लीट करना है और आगे के फ्लावर्स को भी कंप्लीट कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे तीन फ्लावर ये कंप्लीट कर लिया। तो लास्ट वाले में मैंने यहाँ पे छः चैन बनाया है। बाकी फ्लावर्स के डिस्टेंस जो है उसमें दस बनाया था, लेकिन जहाँ पे हमें जोड़ना है पट्टी में वहाँ पे मैंने सिर्फ दस छः चैन बनाया था। तो ये छः चैन बना लिए। तो इसको अब यहाँ पे देखिए एक दो तीन, तीसरे वाले लाइन पे यहाँ पे सिंगल क्रॉसिया से इसको ज्वाइंट कर लेंगे। यहाँ पे दो बार ऐसे सिंगल क्रॉसिया बना लेंगे। फिर इसके बाद जो धागा है उसको कट कर लेंगे, फिर बांध लेंगे और फिर इसके बाद जो एक्स्ट्रा धागा होगा उसको बांध के और यहाँ पे पीछे के साइड लेके जाएंगे। क्रॉसिया में फंसा के पहले इसमें से पीछे ले जाएंगे, फिर यहाँ पे पीछे से दो चार धागों को पकड़ के ऐसे और इस धागा को पीछे की साइड कर लेंगे। और फिर जो एक्स्ट्रा धागा बाद में बच जाएगा तो उसको कट कर लेंगे। ये हम मैंने बना लिया। अब ऐसे ही करके हमें आगे के फ्लावर्स बनाने हैं। इसके बाद ये तीन का गैप देंगे, फिर चौथा वाला बनाएंगे, चार लड़ी बना के, फिर पांच लड़ी, फिर छः, ऐसे करके बारह तक बना लेंगे। तो देखिए मैंने ये पूरा कंप्लीट कर लिया है। कितना प्यारा डिज़ाइन लग रहा है। आप इसको होली के लिए भी बना सकते हैं, किसी फेस्टिवल के लिए। बहुत ही अमेजिंग से ये डिज़ाइन है। I hope आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर करना। और हाँ, अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं, ख़रीदना चाहते हैं, तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे मैसेज करके मुझसे ये ऑर्डर दे सकते हैं, बनवा सकते हैं। आपको जिस कलर में भी चाहिए उस कलर का, या फिर आप अपने पसंद का कोई भी डिज़ाइन मुझसे ऑर्डर पे बनवा सकते हैं। ऑर्डर करने के लिए इंस्टाग्राम पे मैसेज ज़रूर करना। और हाँ, इस तोरण को अगर आप बना रहे हो तो आप ज़रूरी नहीं है कि इतना कलरफुल बनाओ, आप चाहो तो इसे दो कलर में भी, तीन कलर में भी बना सकते हो अपने पसंद के अकॉर्डिंग। Thank you.